Let's start ultrasonic testing method. जो लोग लेवल टू एंड लेवल थ्री करना चाहते हैं उसके लिए आज का चैप्टर जो है बहुत इंपॉर्टेंट बन जाएगा। और जनरली जो लोग इंटरव्यू भी देने जाते हैं उसके लिए भी आज का सेशन है बहुत इंपॉर्टेंट है। उसका रीजन क्या है, क्योंकि इंटरव्यू में जनरली आज के चैप्टर के ऊपर से ही बहुत सारे लोग पूछते हैं। प्रैक्टिकली शायद आपको पूछे ना पूछे एक अलग मैटर है, लेकिन थ्योरेटिकली आपको ये ये चैप्टर जो है चैप्टर नंबर फोर जिसका नाम है wave propagation, reflection and refraction, reflection and refraction है, ठीक है, दोनों अलग अलग टर्म है उसके बारे में। और वेव propagation जो चार टाइप के होते हैं उसके बारे में हम लोग पूरा डेप्थ में डिस्कस करेंगे। ओके, हमने already chapter number one ultrasonic testing में चैप्टर नंबर वन डिस्कस किया। एप्लीकेशन, ट्रेनिंग एंड सर्टिफिकेशन में लेवल वन का ड्यूटी, लेवल टू का ड्यूटी एंड लेवल थ्री का ड्यूटी के बारे में डिस्कस किया। सर्टिफिकेट जो कैसे आता है उसके बारे में डिस्कस किया। हमारा जो आंख है उसका testing जो करवाना है उसमें मिनिमम जे टू ग्रूव होना चाहिए as per S N T T C one A twenty twenty recommendation practice बोलता है कि आपका नियर विजन जो है वो मिनिमम जे टू चाहिए, तो जे थ्री नहीं चलेगा, जे फोर नहीं चलेगा, यस जे टू चलेगा और जे वन भी चलेगा। तो आप लोगों को जनरली अगर आपका आंख ओके है तो आपको जे वन डलवाना चाहिए आपके सर्टिफिकेट के अंदर। Okay, as per ASME section five जो है American Society of Mechanical Engineering जो ASME section five non destructive testing के लिए है, वो भी ऐसा बोलता है कि आपको कंपलसरी आपका नियर विजन है वो जे वन होना चाहिए, वहां पे क्लियर लिखा हुआ है। इसके लिए भी आपको जे वन डलवाना चाहिए आपके सर्टिफिकेट के अंदर, ठीक है। ओके, ये सब चीज हमने सर्टिफिकेट कैसा होता है वो डिस्कस किया। फिर बाद में हमने डिस्कस किया अल्ट्रासोनिक प्रिंसिपल के बारे में, वाइब्रेशन प्रिंसिपल के ऊपर काम करता है। ऑलरेडी यूट्यूब में भी ये दोनों चैप्टर मैंने डाल दिए हैं, तो आप देख सकते हैं वाइब्रेशन प्रिंसिपल कैसे काम करता है, उसके ऊपर पूरा डेप्थ में डिस्कस किया। और हमारा जो ऑडिबल है, हम लोग जो सुन सकते हैं या देख सकते बीस ट्वेंटी हर्ट्ज से लेके ट्वेंटी हर्ट्ज से लेके ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज तक ही हम लोग सुन सकते हैं या देख सकते हैं, समझो ऐसा ही। बाकी हम लोग ये बोलो ये फ्रीक्वेंसी हम लोगों को सुनाई, उसके बाद का जो फ्रीक्वेंसी है वो सुनाई नहीं देता है, तो उसके बाद का जो ट्रांसफर होता है वो अल्ट्रासोनिक वाइब्रेशन बोलते हैं, अल्ट्रासोनिक, ठीक है। उसी के ऊपर हम लोगों को काम करना है, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया अल्ट्रासोनिक प्रिंसिपल के ऊपर। चैप्टर नंबर थ्री में ऑलरेडी हमने डिस्कस किया सीआरटी स्क्रीन, ठीक है। सीआरटी स्क्रीन के ऊपर कैथोडिक रे जो ट्यूब होता है उसके ऊपर पूरा डिस्कस किया। उसके बाद पल्स इको के बारे में डिस्कस किया, थ्रू ट्रांसमिशन के बारे में डिस्कस किया। पल्स इको एकदम सिंपल वाला है कि एक ही चीज रहता है, वही ट्रांसमिट करता है, वही रिसीव्ड करता है, राइट। और ट्रांस थ्रू ट्रांसमिशन जो इको है वो एक साइड में ट्रांसमिट करता है, दूसरा रिसीवर भी होता है, दोनों उसको अलग-अलग दो लगाना पड़ता है, वो भी हमने डिस्कस किया। फिर कॉन्टैक्ट testing और इमर्शन testing के बारे में भी थोड़ा बहुत हमने जस्ट ऊपर चली बातें की, और उसके बाद में हमने डिस्कस किया स्वीप डिले के बारे में भी पूरा डेप्थ में डिस्कस किया, मशीन के साथ स्वीप लेंथ क्या होता है वो सब चीज के बारे में। उसके बाद रिजेक्शन कंट्रोल कैसे करना है उसके बारे में, उसके बाद डिस्टेंस एम्पलीट्यूड कंट्रोल जो करना है कैसे करना है वो भी बारे में डिस्कस किया। डीएससी मतलब डिस्टेंस एम्पलीट्यूड करेक्शन उसके बारे में डिस्कस किया। T C G time corrected gain उसके बारे में भी डिस्कस किया। सेंसिटिविटी टाइम कंट्रोल उसके बारे में भी डेप्थ में डिस्कस किया। तो आज हम ऑलरेडी अगेन और एक चैप्टर स्टार्ट करेंगे, चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है wave propagation and reflection and refraction, ठीक है, उसके बारे में। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विशाल Dhameliya, आप सभी का स्वागत करता हूं Welding एंड NDT सर्विस में। जिन लोगों को NDT लेवल 2 का यहाँ पे क्लास ऑनलाइन भी फिनिश हो चुका है या तो offline भी फिनिश हो चुका है, वो यहाँ पे दीपेश पटेल से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। जिसको रिन्यूअल भी करना है उससे भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोगों का ऐसा सिस्टम हमने बनाया है, किसी से कोई फीस नहीं है, या तो ऑनलाइन आप क्लास करो, offline क्लास करो, रहने का भी हम लोग free of cost देते हैं। यहाँ पे लाइट बिल, गैस बिल कुछ भी नहीं है, आप आओ बस खाना पका सकते हो तो आप अपने हिसाब से पकाओ, खाने का खाली चार्ज जो है वो आपको आपके रहेगा। बगल में होटल भी है, आप वहां होटल में जाके भी खा सकते हैं। अगर अदरवाइज आप किराना वगैरह सब छोटा मोटा चीज लेके आते हो तो आपके हिसाब से पका सकते हो, उसका कोई चार्ज नहीं है, हम लोग free of cost दे रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, mode of ultrasonic wave travel, जो चैप्टर नंबर 4 था Reflection एंड Refraction का, तो उसमें हम लोग पहला डिस्कस करेंगे velocity can be defined as a distance a wave will propagate through the medium in a given unit time, usually a second. मतलब वेलोसिटी का एक, एक डेफिनेशन दिया गया। वेलोसिटी मतलब जितना वो डिस्टेंस काटेगा, कितने टाइम में वो काटा है, उसको बोलते हैं वेलोसिटी। इसमें नया कोई रॉकेट नहीं है। वेलोसिटी कैन बी डिफाइंड, उसको डिफाइन किया गया है the distance a wave will propagate, कितना डिस्टेंस काटा है और कितने टाइम में उसने काटा है, उसको बोलते हैं वेलोसिटी। नया कोई रॉकेट नहीं है, ठीक है। वेलोसिटी का उसने डेफिनेशन दिया है। दूसरा लाइन है तो wave speed remain constant through the given medium. देखो सभी भी, ये हम किसकी बात कर रहे हैं, अल्ट्रासोनिक वेव्स की बात कर रहे हैं हम लोग। 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा जो हर्ट्ज है उसका डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो आप ये याद रखो, यहां पे ये जो बात किया है वेव स्पीड रिमेन कांस्टेंट, इसका मतलब अल्ट्रासोनिक का वेव स्पीड जो है, वेलोसिटी है, वो सभी मटेरियल में अपना अपना फिक्स रहता है। जैसे कि, जैसे कि एयर है तो एयर का वेलोसिटी यहाँ पे कितना है, 0.33 इंटू टेन रेस टू फाइव, ये फिक्स है, कोई भी किधर भी एयर आप घुसाओ। बाकी वाटर है तो वाटर में भी वेलोसिटी फिक्स है, एल्यूमिनियम है तो एल्यूमिनियम में वेलोसिटी फिक्स है, स्टील है तो स्टील में वेलोसिटी फिक्स है। तो यहाँ पे यही दिया गया है। तो wave speed remain constant through the given medium, जो भी मीडियम दिया गया है उसमें वेलोसिटी कांस्टेंट है, ठीक है। ये फंडा क्लियर है, राइट? ओके, ये मैं इसके लिए आपको समझा रहा हूं क्योंकि मुझे आपको धीरे धीरे अल्ट्रासोनिक का जो प्रोब होता है ना, प्रोब, उसके अंदर घुसाना है आपको। वो जो प्रोब है कैसे कैसे वेव्स निकालते हैं ना, उसमें मुझे लाना, लाना है आपको। और वो जो वेव्स है उससे हम कैसे कैसे डिसकंटिन्यूटी फाइंड करते हैं ना, वहां पे मुझे पहुंचाना है। इसके लिए मुझे छोटे छोटे चीज से वेलोसिटी से स्टार्ट करना पड़ा। अभी मैं वेव्स पे आया, उसके बाद और थोड़ा चीज में एकॉस्टिक इमिशन में, एकॉस्टिक इंपिडेंस में आएगा, धीरे धीरे ये सब चीज आएगा, ठीक है। Listed below the table of impedance, velocity and density value. देखो एयर का डेंसिटी यहां पे कितना दिया गया है, zero, approximately zero, zero point zero zero one, right. Water का, वाटर का डेंसिटी वन, एल्यूमिनियम का वन एट, उसका डेंसिटी two point seventy one and यहाँ पे स्टील का डेंसिटी सेवन पॉइंट एट। अभी मुझे ये बोलो, यहाँ पे डेंसिटी दिया गया है, यहाँ पे वेलोसिटी दिया गया है, तो डेंसिटी वेलोसिटी इनटू डेंसिटी करेंगे तो क्या मिलेगा हमको, एकॉस्टिक इंपीडेंस मिलेगा। क्या मिलेगा? Acoustic impedance. आप, तो आपके पास कैलकुलेटर है तो प्लीज आप मोबाइल में करिए, आप, आप थोड़ा करिए, इसका करिए, बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, उतना इतना ही है ना, देखो ना, इज इक्वल टू इतना ही आ गया ना, वन है तो इतना ही आएगा ना, राइट, ओके। लेकिन यहाँ पे फर्क ये है, यहाँ पे सेमी स्क्वायर है, ग्राम है, ग्राम में इसके लिए यहाँ पे एक मिंडी ऊपर चढ़ जाएगा, यहाँ पे ये पॉइंट इस साइड लेके आया है, ठीक है। नया कोई रॉकेट नहीं है, ये पॉइंट को यहाँ पे चपकाया है और कुछ नहीं है। अगर मुझे ये बोलो इसका आप करो क्रॉस, इसका क्रॉस करो, इतना ही मिलेगा 1.72 इंटू टेन रेस टू सिक्स आप करो। तो कहने का मतलब ये है एकॉस्टिक इंपीडेंस जो है वो डेंसिटी इनटू वेलोसिटी चीज है, ठीक है, डेंसिटी इनटू वेलोसिटी है। नया कोई रॉकेट नहीं है। कोई बराबर बोल सकता है बराबर है कि गलत है, कोई बोल सकता है? ओके, वेरी गुड, बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे offline में भी करेक्शन किया है, वेरी गुड, online में भी एक दो लोगों ने बोल दिया है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखो the listed below table of impedance, velocity and density value जो है उसका, उसका है, ठीक है, इसका दोनों का क्रॉस सेक्शन है। This information will useful later in the chapter the performing the basic ultrasonic calculation. ये आपको जब अल्ट्रासोनिक का कैलकुलेशन आएगा तब आपको बहुत इंपॉर्टेंट बन जाएगा। ये दोनों का क्रॉस है, ठीक है, ये दोनों का क्रॉस है, ये सब इज इक्वल टू है, ठीक है, ऐसा है, नया कोई रॉकेट नहीं है। ओके, अभी जब आप अल्ट्रासोनिक टेस्ट करने आए हैं, इसका मतलब ये हुआ कि आपको कैलकुलेशन से छुटकारा नहीं मिलने वाला। कैलकुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और वैसा कैलकुलेशन है, साइंटिफिक कैलकुलेशन है, नया कोई रॉकेट नहीं है, एकदम सिंपल कैलकुलेशन है। ऐसा नहीं यहां से इसका मतलब ये होता है sine theta is equal to cos theta is equal to, ऐसा कुछ ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है। इतना डेंजर कैलकुलेशन नहीं है, तो आप टेंशन नहीं लेने का। कैलकुलेशन में कहाँ घुसा दिया, तीन बहुत कॉलेज टाइम पे हमने किया था, अभी यार साला हम लोग जॉब कर रहे हैं और आप कैलकुलेशन सिखा रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है, डोंट वरी, सिंपल है। आगे बढ़ते हैं। अल्ट्रासोनिक वेव आर रिफ्लेक्टेड, क्या लिखा है? रिफ्लेक्टेड। Refraction एंड Reflection दोनों अलग चीज है, ठीक है। तो आप यहां पे लिखा है ultrasonic wave are reflected when they encounter the medium of the different acoustic impedance. जहां पे एकॉस्टिक इंपीडेंस अलग हो जाएगा, जहां पे एकॉस्टिक इंपीडेंस अलग हो जाएगा, वहां पे वो क्या होगा? रिफ्लेक्ट होगा, रिफ्लेक्ट होगा। अगर मैं ये बोलूं, मैं मेरा एक अल्ट्रासाउंड है, मैं ऑयल में से या तो वाटर में से मुझे स्टील में डालना है, तो वाटर एंड स्टील दोनों का एकॉस्टिक इंपीडेंस अलग अलग है ना, अलग अलग है ना। यहाँ पे देखा ना, वाटर का एकॉस्टिक इंपीडेंस इतना है और ये स्टील का एकॉस्टिक इंपीडेंस इतना है, तो दोनों का अलग अलग है ना। देखो एक का zero point zero point one four nine into ten to six है, एक का four point five six ten to six है, राइट। तो अलग अलग है। अगर अलग अलग होगा तो क्या बनेगा, हमारा जो वेव्स है ना उसका डायरेक्शन टेढ़ा मेढ़ा चेंज होगा, राइट। अभी समझ में आया? ओके, अभी देखो यहां पे यही लिखा है, नया कोई नहीं है। Ultrasonic wave are reflected when, कब? When they are encounter a medium of different acoustic impedance. अगर एकॉस्टिक इंपीडेंस अलग अलग होगा, अलग जैसे ही बनेगा वहां पे उसका Reflection हो, सॉरी रिफ्लेक्ट Reflection होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The surface at which this reflection occur is called interface. और जो सरफेस से हमारा वो डायरेक्शन चेंज होगा वेलोसिटी का, अल्ट्रासाउंड का वेलोसिटी जो सरफेस से चेंज होगा वो सरफेस को क्या बोलेंगे? इंटरफेस बोलेंगे। क्या बोलेंगे? इंटरफेस। तो यहां पे इंटरफेस लिखा है, देखो अभी यहां पे मीडियम वन लिखा है, राइट, मीडियम वन, यहां पे मीडियम टू लिखा है, राइट, यहां पे मीडियम वन लिखा है, यहां मीडियम टू लिखा है, राइट। अभी देखो यहां पे से ये भाई साहब इंसिडेंट वेव, मतलब हमारा प्रोब बोलो या और क्या बोल सकते हैं, प्रोब, ट्रांसड्यूसर, जो भी है, उसमें से रेज निकलेगा, उसमें से क्या निकलेगा? अल्ट्रा साउंड निकलेगा। वो अल्ट्रासाउंड मेरे भाई यहां से आते आते यहां पे आया, लेकिन पता चला कि इतने एरिया में तो पानी था और यहां पे तो स्टील स्टार्ट हो गया है, ऐसा पता चला उसको। तो एकॉस्टिक इंपीडेंस दोनों का अलग अलग है, है ना, दोनों का मैं भी मैं दिखाया ना, वाटर का और स्टील का अलग अलग है, तो क्या होगा, वो रिफ्लेक्ट होगा।
अगर सेम होता तो, तो सेम उसका ऐसे ही डायरेक्शन में आगे बढ़ता, सेम वही डायरेक्शन में आगे बढ़ता, लेकिन सेम नहीं है मेरे भाई, यहाँ पे उसका अलग अलग है। देखो दोनों का एकॉस्टिक इंपीडेंस, मतलब दोनों के अंदर मटेरियल के अंदर वेलोसिटी भी अलग है, दोनों मटेरियल का डेंसिटी भी अलग है। तो मैं ये बोलूं रेज सीधा जा रहा था, उसको पता चला कि यहाँ पे तो एकॉस्टिक इंपीडेंस चेंज है, या तो मटेरियल ही चेंज हो गया, तो फिर उसका डायरेक्शन चेंज हो जाएगा, तो उसको बोलते हैं Reflection. क्या बोलते हैं? Reflection. वो जो ये जो सरफेस हुआ ना, ये जो सरफेस, वो सरफेस को क्या बोलेंगे? इंटरफेस बोलेंगे। क्या बोलेंगे? इंटरफेस। तो यहाँ पे अनगुलर इंसिडेंट दिखाया गया है। अनगुलर इंसिडेंट मतलब एंगल। तो अब ये भी मैं आपको अभी से बोल दूं, अगर ये थीटा है तो ये भी क्या बनेगा? थीटा ही बनेगा। This is a clear funda, right? ये फंडा सिंपल है। अगर यहाँ पे 30 डिग्री होगा तो यहाँ पे भी कितना डिग्री होगा? 30 डिग्री होगा। वो सेम ही रहता है, शायद आगे लिखा हुआ आएगा। तो interface is common boundary between two material. Common boundary, दोनों मटेरियल का एक कॉमन बाउंड्री होगा ना, मटेरियल और फेज, सच एल्यूमिनियम हो या स्टील हो, टू वाटर टू स्टील हो, एल्यूमिनियम टू स्टील हो या वाटर टू स्टील हो, ठीक है, दोनों का बाउंड्री सेम रहेगा, मतलब यहाँ पे बीच में सेम रहेगा। A beam of energy approaching the interface is reflected incident waves. इसको बोलते हैं, ये जो भाई साहब आए ना उसको इंसिडेंट वेव्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इंसिडेंट वेव, मतलब उसी से उत्सर्जित होगा, राइट। आगे बढ़ते हैं। The angle at which the wave strike the interface is known angle of incidence is shown below. देखो angle at which the wave strike interface, ये वेव यहाँ पे, ये क्या इन इंसिडेंट वेव है, वो ये सरफेस पे स्ट्राइक हुआ एंड इंटरफेस, ये इंटरफेस वहां पे स्ट्राइक हुआ एंड वहां पे जो एंगल बनाया उसको एंगल ऑफ इंसिडेंट बोलेंगे। इसको क्या बोलेंगे? एंगल ऑफ इंसिडेंस। मैं भाई इसके लिए ये समझा रहा हूं कि मुझे प्रोब के अंदर डालना, मुझे आपको एंगल प्रोब दिखाना है, मुझे एंगल प्रोब के अंदर कैसा एंगलिंग सिस्टम बनता है वो दिखाना है। इसके लिए छोटा छोटा चीज से स्टार्ट कर रहा हूं ताकि आपको आगे जाके पूरा क्लियर माइंड, हाँ यहाँ पे इंटरफेस आ गया, यस यहाँ पे तो एंगल बदलेगा भाई, कुछ भी उखाड़ लो वहां तो बदलने वाला है, ठीक है। आपको प्रैक्टिकली भी ये सब चीज पता चलेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। वो जो एंगल बना उसको क्या बोलते हैं? एंगल ऑफ इंसिडेंस। ये थीटा वन है, ये थीटा टू है, तो दोनों एक्चुअली सेम ही है, theta one is equal to theta two, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The incident wave is said have a normal incidence when the direction of propagation is perpendicular to the in, in, interface, ठीक है। तो देखो अगर मैं ये बोलूं, ये इंसिडेंट वेव को मैं यहां पे ऐसा ऐसा ड्रॉ करके यहां पे घुसाऊं तो, ये सीधा घुसाऊं तो ये परपेंडिकुलर हो गया, एकदम परपेंडिकुलर, तो उस टाइम पे उसका वेव एंगल कितना है?
जीरो है, कुछ भी नहीं है, एग्जैक्टली इंसिडेंट वेव है उसको। तो उस टाइम पे यहाँ पे एंगल इंसिडेंस हुआ था, अगर एग्जैक्टली मैं परपेंडिकुलर उसको घुसाऊं तो उसको नॉर्मल इंसिडेंस बोलेंगे। तो ये नॉर्मल प्रोब हो गया, ये एंगल प्रोब हो गया, राइट। ऐसा हो सकता है ना, ये नॉर्मल प्रोब मैं सीधा ही घुसाता हूं भाई, अगर मैं सीधा ही घुसाऊं नॉर्मल प्रोब हो गया और नॉर्मल प्रोब से सीधा जाएगा। अगर यहाँ पे बोलूं तो ये एंगल हो गया, तो एंगल प्रोब हो गया। इसके लिए इसका नाम है एंगुलर इंसिडेंस, ये जो एंगल बनाता है इसका, और यहाँ पे है नॉर्मल इंसिडेंस, उसी के नाम से भाई साहब हमारे नाम रखा गया है एंगल प्रोब और नॉर्मल प्रोब। खटा खलास, सिंपल बात है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Okay, shown below the incident is zero. हाँ, तो नॉर्मल प्रोब में जीरो ही होगा ना, और जीरो ही है वो, वैसे भी नॉर्मल प्रोब बोला जाता है इसी की वजह से। Some of the wave energy strike the interface, कुछ energy strike on the interface. Interface मतलब ये भाई साहब, ये जो मैं ड्रॉ कर रहा हूं ना, इसको बोलते हैं इंटरफेस, ठीक है, ये इंटरफेस है। Some of the waves energy strike the interface will transmit through interface and some will be reflect the angle and incident. कुछ लोग स्ट्राइक होगा, कुछ लोग रिफ्लेक्ट होगा, कुछ लोग ऐसे ही निकल जाएगा, थोड़ा बहुत ऐसे भी निकल जाएगा ना, थोड़ा बहुत शायद ऐसा भी निकल जाए, ऐसा भी हो सकता है ना, ऐसा हो सकता है। तो इसकी बात कर रहा है। Some of the wave energy strike the interface will transmit through the interface, मतलब उसको भी ट्रांसमिट कर लेगा, उसको भी यहाँ से ऐसा ट्रांसमिट शायद ऐसे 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 जो भी समझो आप, उसमें से भी ट्रांसमिट होगा। हाँ, वहां पे वॉल होगा तो शायद ना हो, है शायद, आई डोंट नो, ठीक है। वैसे अल्ट्रासोनिक टेस्ट तो उसमें भी कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Some of the wave energy strike the interface, जब इंटरफेस पे स्ट्राइक होता है उसका, तब will transmit through the interface, उसको भी ट्रांसमिट ऐसा हो जाता है। और and some will be reflect and the angle of incident, और कुछ लोग ऐसे एंगल में ऐसा भी हो सकता है, ठीक है, ऐसा है। द अमाउंट ऑफ Reflection क्या है, amount of reflection depend on acoustic impedance. वो तो सही बात है, जितना एकॉस्टिक इंपीडेंस डिफरेंट डिफरेंट उतना वो यहाँ पे ऐसा करके जाएगा, यहाँ पे मतलब क्या होगा, Reflection होगा। Reflection मतलब ऊपर, Reflection यानी Refraction मतलब नीचे, है ऐसा ही है ना। देखो Reflection, देखो Reflection का spelling R E F L E, ठीक है, तो एफ पहले आया, एल, एल पहले आता ना एबीसीडी में, और आर बाद में आता है, राइट। तो ऐसा याद रखो, Reflection मतलब ऊपर, Refraction मतलब नीचे, आर बाद में आता है तो नीचे वाला, ऐसा समझो तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा, वरना बहुत सारे ये साला घुस गए हम लोग, ये क्या है यार, Reflection एंड Refraction. Reflection मतलब यहाँ पे ऊपर की साइड में होता है और Reflection एंड Reflection एंड नीचे की साइड होता है Refraction, आर उसमें जोड़ना है, ठीक है। Okay, the amount of reflection depend on acoustic impedance, वो depend on acoustic impedance, yes definitely acoustic impedance different different होगा तो कांड तो होने ही वाला है, right. Ratio between two medium involve, वो दोनों का रेशियो है, ठीक है। This reflex reflectance factor will be discuss in detail in next chapter, वो उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The angle of reflection at the interface, तो यहां पे जो एंगल ऑफ Reflection बना, जो एंगल ऑफ Reflection बना, इसको ए बोलू, इसको ए बोलू, तो ये है रिफ्लेक्टेड वेव, ये है इंटरफेस, यहाँ पे इंसिडेंट वेव, इसको इंसिडेंट वेव बोलेंगे, यहाँ पे एंगल ऑफ Reflection बोलेंगे, और ये जो boundary always equal to the angle of incident, A is equal to B, मतलब दोनों A is equal to B, ये तो मैं अभी मैं आप आगे ही समझा दिया, ठीक है। यहाँ पे भी ऐसा है, देखो यहाँ पे ऐसा घुसा भले ही एंगल है, तो यहाँ पे जितना ए है यहाँ पे इतना बी बनेगा, ये ये जितना बनेगा, इसको एक इमेजिनरी ये बाउंड्री में बोलू, इमेजिनरी लाइन बोलू, ठीक है, तो ऐसा हो सकता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अभी मुझे ये सब चीज से क्या प्रूव करना है? मुझे भाई प्रूव तो नहीं करना है, प्रूव तो ऑलरेडी बड़े लोगों ने, टोपी लोगों ने, अमेरिकन लोगों ने कुल्ला टिका दिया है उसमें प्रूव करने के बाद, तो हम लोगों को इसमें नहीं पढ़ना है। हमको क्या करना है, हम लोगों को वेव्स प्रोपोगेशन समझना है, कितने Types के वेव्स है उसमें हमको डिस्कस करना है डिटेल में। तो ultrasonic vibration travel in many modes, travel in many modes and mostly common are used longitudinal, longitudinal waves, या तो कंप्रेशन वेव, या दूसरा है शियर वेव, या ट्रांस ट्रांसवर्स वेव, राइट, और तीसरा है सरफेस, सरफेस वेव, और चौथा है प्लेट और लैम्ब वेव्स भी बोलते हैं, ठीक है। ऐसे चार Types के वेव्स के बारे में आज हम पूरा को पूरा डिटेल में एकदम समझेंगे, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। तो नॉर्मल प्रोब में जनरली ये लॉन्जिट्यूडनल वेव यूज होते हैं, शियर वेव में एंगल, एंगल प्रोब में ये शियर वेव यूज होते हैं, सरफेस वेव में सेकंड क्रिटिकल एंगल हम जाएंगे तो सरफेस वेव यूज होते हैं। उसके बाद प्ले लैम्ब वेव, जो भी लो थिकनेस है उसमें UT करना है हमको, एकदम लो थिकनेस में UT करना है, जिसका लैम्बडा हाफ लैम्बडा होगा, उसमें हम लोगों को प्लेट वेव यूज करना है। तो ये सब चीज है क्या, ये सब चीज कालाकांडी काम क्या है, उसका हम पूरा का पूरा डिटेल में डिस्कस करते हैं। पहला है लॉन्जिट्यूडनल वेव, दूसरा है शियर वेव, तीसरा है सरफेस वेव, चौथा है प्लेट वेव। ये चारों का अपना अपना एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। नॉर्मल प्रोब यूज करना है तो फिर हम लोगों का माइंड में क्लियर होना चाहिए, हाँ लॉन्ग सिम यूज कर, लॉन्ग लॉन्जिट्यूडनल वेव यूज करना है, राइट।
आगे बढ़ते हैं। Each wave mode has a specific function, सबका अपना अपना फंक्शन है, उसी की वजह से तो आज हम सीख रहे हैं। इन द अल्ट्रासोनिक इंस्पेक्शन, सबका अल्ट्रासोनिक इंस्पेक्शन जब करेंगे तो सभी वेव्स का अपना अपना एक स्पेशल वर्क है। Okay, it is important that each understand completely, तो हम लोगों को कंप्लीटली समझना पड़ेगा, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं, लॉन्जिट्यूडनल वेव के ऊपर जाते हैं हम लोग। तो मेरे भाई जब लॉन्जिट्यूडनल वेव होते हैं तब हाँ क्या होता है, तब ऐसा होता है वो उसका जो डायरेक्शन है, प्रोपोगेशन डायरेक्शन है, दोनों का सेम रहता है। मतलब समझो मैं ये बोलूं, यहाँ पे मैं एक ऐसे ही एक, एक प्लेट ड्रॉ करता हूं, ऐसे ऐसे मैं यहाँ पे ए एटम ड्रॉ करता हूं। ये एटम पता है ना, बीसीसी स्ट्रक्चर, एफसीसी स्ट्रक्चर याद है ना, material science, metallurgy, iron carbon diagram का पहले का टॉपिक याद है ना, मटेरियल साइंस मेटलर्जी, उसमें आता था फिजिक्स, या तो फिजिक्स में भी आता था, या यहाँ पे अगर इंजीनियरिंग किया है तो फिर मटेरियल साइंस मेटलर्जी में भी आता है बीसीसी स्ट्रक्चर। उसमें क्या होता है, समझो ये ऐसा उसका अरेंजमेंट है एग्जांपल के तौर पे, ठीक है। अभी यहाँ पे मैंने प्रोब रखा, क्या रखा, प्रोब रखा या ट्रांसड्यूसर रखा, ठीक है। यहां से मैंने यहां से ऐसा एनर्जी दिया तो ए एटम क्या करेगा, इसको धक्का मारेगा, ए एटम क्या करेगा, इसको धक्का मारेगा, फिर ए एटम क्या करेगा, इसको धक्का मारेगा, इससे कुछ नहीं होगा, ए एटम इसको धक्का मारेगा, ठीक है, ए एटम इसको धक्का मारेगा, ऐसा धक्का धक्के से देखो वाइब्रेशन चैप्टर नंबर टू हम सीखे ना पूरा डेप्थ में, तो उसमें आपको क्लियर पता चलेगा कि क्या कांड होता है, क्या मसला होता है, क्या प्रॉब्लम होता है, कैसे वाइब्रेशन ट्रांसमिट होता है, वो सब चीज चैप्टर नंबर टू में समझाया मैं, ठीक है। यूट्यूब में है, डाल देख लो। ओके, अगर नहीं देखा है तो हाँ, फिर बार बार देखने से अच्छा है, फायदा ही है, Knowledge तो गेन होगा ही। आगे बढ़ते हैं मेरे भाई, इसमें क्या होता है, ये जो एटम्स है वो ऐसे ऐसे है, राइट, ऐसे ऐसे है, राइट। अभी क्या होगा, वो वाइब्रेट होगा, लेकिन ऐसे और ऐसे वाइब्रेट होगा, ये भी वाइब्रेट होगा ऐसे ऐसे वाइब्रेट होगा, ये भी वाइब्रेट होगा ऐसे और ऐसे वाइब्रेट, बैक एंड फोर्थ मूवमेंट में वाइब्रेट होगा। मतलब अभी देखो मैं प्रैक्टिकली आपको दिखाऊं, समझो यहां से मैं एनर्जी डालता हूं तो जो offline है उसको आपको आइडिया आ जाएगा, ऐसे ऐसे, ठीक है, आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे, ऐसा मूवमेंट होगा उसका, back and forth movement, chapter number two पहला लाइन, राइट। तो ऐसा वो मूवमेंट होगा, तो वो जो वेव्स है उसके वजह से जो वेव्स क्रिएट होते हैं वो वेव्स को बोलते हैं लॉन्जिट्यूडनल या तो कंप्रेशन वेव, राइट। अभी थियरी देख लेते हैं। और waves have particular particle, sorry, longitudinal compression compression wave have particle vibrate in back and forth movement, back and forth movement એટલે आगे पीछे आगे पीछे ऐसा, ठीक है।
In the direction of the wave propagation. अगर समझो वेव का प्रोपोगेशन यहां पे मैंने प्रोब ऐसा घुसाया है, यहां पे ऐसा लगाया है, अगर डायरेक्शन इसका कि, कौन सी साइड हुआ, ऐसा डायरेक्शन हुआ ना प्रोब का, ऐसा डायरेक्शन, उसमें से यहां पे मैं इलेक्ट्रिक एनर्जी दिया, क्या दिया, इलेक्ट्रिक एनर्जी, तो ये मैकेनिकल एनर्जी का डायरेक्शन कौन सा हुआ, ये डायरेक्शन हुआ, तो ये डायरेक्शन हुआ। तो यहां पे समझो ऐसे छोटे छोटे particle है, वो किस मोमेंट में ऐसा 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 ऊपर ड्रॉ कर रहा हूं, ठीक है, इतना छोटा है इसके लिए मुझे समझ में नहीं आएगा या शायद आपको, तो ऐसे ऐसे आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे ऐसा वाइब्रेट होगा, ठीक है। न्यूटन्स का भी हमने देखा था कि एक बॉल को मारो तो फिर लास्ट वाला बॉल वो आगे जाता है, राइट, ऐसा। तो ऐसी डायरेक्शन में वो आगे बढ़ेगा, तो उसी की वजह से यहां लिखा है कि wave forth and back movement and direction of the wave propagation. जो वेव्स डायरेक्शन हम डाला है किससे, ये जो प्रोब से या तो क्रिस्टल या तो ट्रांसड्यूसर, ट्रांसड्यूसर से जो डायरेक्शन में डाला वही डायरेक्शन है, खाचा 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 चलेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Consider that all material are made up of atom line up in straight line to form the lattice structure. तो ऐसा हमको समझना है कि यहाँ पे ऐसे बहुत सारे ऐसे छोटे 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 particle होंगे, वो एकदम लाइन में है, ठीक है, ऐसा समझो, लाइन में मतलब ऐसा लाइन में, ठीक है, ऐसा। ये देखो सब चीज में ऐसा यहाँ पे ड्रॉ नहीं कर सकता हूं, लेकिन आपको ऐसा समझना है कि मेटल के अंदर स्ट्रक्चर। चलो लॉन्जिट्यूडनल में ऐसा बैक एंड फोर्थ मूवमेंट होगा और लॉन्जिट्यूडनल डायरेक्शन में प्रोपोगेशन के डायरेक्शन में हमारा मूवमेंट होगा, उसी की वजह से उसको बोलते हैं लॉन्जिट्यूडनल वेव, और नॉर्मल प्रोब में हमको उसको यूज करना है। अभी बात करते हैं शियर ट्रांसवर्स वेव की। शियर वेव्स में क्या होता है, shear wave have a particle vibrate the perpendicular to the direction of the wave motion. मतलब ये परपेंडिकुलर होगा। समझो यहां से मैं ऐसा करके ट्रांसड्यूसर लगाऊं, यहां से ये डायरेक्शन में वो जा रहा है वेव्स, ठीक है, एनर्जी अल्ट्रासोनिक साउंड ये डायरेक्शन में जा रहा है, तो यहां पे ऐसे बहुत सारे एटम ऐसे रहेंगे, बहुत सारे एटम रहेंगे, ठीक है, शायद ऐसा तीन तीन में ड्रॉ करूं समझो, तो वो मेरे भाई उसका जो डायरेक्शन होगा मूवमेंट का, वाइब्रेशन होने का, वो जो है ये अप एंड डाउन होगा, ऊपर नीचे, ठीक है, ऐसा यहां पे लिखा है ना, यहां पे ड्रॉ किया ऊपर नीचे, ये ऊपर ये नीचे, ऐसा मूवमेंट होगा। मतलब अभी देखो यहां से मैं डाल रहा हूं तो वो ऐसे ऐसे वाइब्रेट होगा, राइट, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऐसा होगा। तो आई थिंक आपको इसका भी आइडिया आएगा। तो यहां पे नया कोई रॉकेट नहीं है, ठीक है, सिंपल बात है। यहां पे लॉन्जिट्यूडनल मतलब ऐसा और ऐसा, बीच में particle था, ऐसा ऐसा और ऐसा ऐसा वाइब्रेटर हो रहा था। क्यों? क्योंकि हमने यहां से कुछ घुसाया था। क्या घुसाया था? Ultrasonic sound, ultrasonic waves, ultrasonic जो हमको testing करना है वो मशीन से प्रॉब से हमने घुसाया, तो ये जो अंदर जो particle थे, एटम थे, वो ऐसे वाइब्रेट हुए, इसके लिए उसको लॉन्जिट्यूडनल बोलते हैं। लेकिन ऊपर एंड डाउन ऐसा भी हो सकता है ना, ये वो अप एंड डाउन भी वाइब्रेट हो सकता है ना, तो यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे तो लॉन्जिट्यूडनल में आगे पीछे ही होगा, लेकिन यहाँ पे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऐसा वाइब्रेट होगा, और उसी की वजह से वो जो वेव्स है उसको बोलते हैं कैसा वेव, शियर वेव, या तो उसको बोलते हैं ट्रांसवर्स वेव, ठीक है। तो यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं उसके ऊपर। Shear wave have particle vibration perpendicular to the direction of the motion, wave motion. जो वेव मोशन है उसके परपेंडिकुलर में जाएगा, तो परपेंडिकुलर में ही जा रहा है ना, वेव मोशन ऐसा है, राइट, वेव मोशन ऐसा है, यहां से मैं ऐसा ट्रांसड्यूसर घुसाया तो ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऐसा वाइब्रेट होगा, शायद ऐसा है तो ऊपर नीचे ऐसा है तो ऊपर नीचे ऐसा वाइब्रेट होगा, आगे पीछे होगा तो उसको कौन सा वेव बोलेंगे, लॉन्जिट्यूडनल वेव। लेकिन ऊपर नीचे होगा तो कौन सा वेव बोलेंगे, शियर वेव। और लॉन्जिट्यूडनल वेव है वो किसमें यूज होता है, नॉर्मल प्रोब में, और शियर वेव एंगल प्रोब में। वेरी गुड, ऐसा एनर्जेटिक रखने का पता चलना चाहिए कि हम लोग यहाँ पे कुछ कांड कर रहे हैं, मतलब सीख रहे हैं, ठीक है। आगे shear waves will not travel through the liquid और गैसेस। देखो बहुत बड़ा प्रॉब्लम, सबसे बड़ा प्रॉब्लम, ये जो शियर वेव्स है ना वो लिक्विड में या तो गैसेस में ट्रैवल नहीं होगा मेरे भाई, ठीक है, लिक्विड में और गैस में ट्रैवल नहीं होगा शियर वेव, ये उसका एक घनचक्कर प्रॉब्लम है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगर स्टील का वेलोसिटी कितना है यहाँ पे three two by zero, longitudinal wave का वेलोसिटी क्या था फाइव नाइन टू जीरो। अभी आगे बढ़ते हैं, मैं आपको ये बोलूं कि चलो अभी मुझे पता चला नॉर्मल प्रोब ये है, ये एंगल प्रोब है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा सेंसिटिविटी अल्ट्रासोनिक साउंड का किसका है, बोल सकता है कोई? सेंसिटिविटी मतलब क्या, लैम्बडा बाय टू जितना हम लोग डिसकंटिन्यूटी फाइंड कर सकते हैं, राइट, लैम्बडा बाय टू जितना डिसकंटिन्यूटी फाइंड कर सकते हैं, तो लैम्बडा इज इक्वल टू क्या है, lambda is equal to V divide by F. तो मुझे ये बोलो, लैम्बडा जितना छोटा आएगा, जितना छोटा आएगा उतना उतना हमारा डिसकंटिन्यूटी डिवाइड बाय टू करेंगे, उतना डिसकंटिन्यूटी हम फाइंड कर सकते हैं, राइट। ये हमने चैप्टर नंबर टू में लास्ट टॉपिक में समझा, राइट। अभी मुझे ये बोलो, यहां पे लैम्बडा छोटा करने के लिए हम क्या क्या कर सकते हैं? फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे। चलो फ्रीक्वेंसी में आपको ये बोलूं, मेरा फोर मेगाहर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी फिक्स है, चलो तब फोर मेगाहर्ट्ज का मेरा फ्रीक्वेंसी फिक्स है दोनों में, तो और मैं वेलोसिटी को कुछ काउंट कर सकता हूं? वेलोसिटी अगर मैं बढ़ाएगा या कम करेगा तो फायदा होगा मुझे, लैम्बडा कम मिलेगा। वेलोसिटी अगर मैं जितना कम रखेगा उतना अच्छा है, उतना लैम्बडा कम मिलेगा। लैम्बडा कम मिलेगा तो उतना छोटा का छोटा डिसकंटिन्यूटी मिलेगा, मिलेगा कि नहीं मिलेगा? चलो मैं आपको ये बोलूं, मैं तीन मेगा तीन मेगा हर्ट्ज का lambda is equal to V divide by F, ठीक है, उसमें एफ जो है मेरे पास प्रोब जो है वो फोर मेगा हर्ट्ज का, या चलो तीन मेगा हर्ट्ज का ले लो, ठीक है, ये तीन मेगा हर्ट्ज का मेरा प्रोब है, कितने का है? तीन मेगा हर्ट्ज का। तो अभी इसका वेलोसिटी लॉन्जिट्यूडनल वेव्स में लैम्बडा कितना आता है और शियर वेव्स में लैम्बडा कितना आता है, उसमें वेलोसिटी इतना है, तो कोई गिन सकता है? कंप्यूटर कहां गया, निकालो। चलो lambda is equal to V कितना है, five nine two zero divide by metre per second है ये, और ये है थ्री मेगा हर्ट्ज, तो ये लैम्बडा इसमें कितना आएगा, कितना आएगा वन नाइन सेवन थ्री। फिर से आपने बराबर किया है, five nine two zero divide by three, तो कितना आया, इंटू डिवाइड बाई हंड्रेड करो, क्योंकि थाउजेंड करो तब हो जाएगा ना, वन पॉइंट नाइन आया ना, वन पॉइंट नाइन मतलब वन पॉइंट नाइन आया एम एम आया, राइट, यहाँ पे वन पॉइंट नाइन एम एम आया। अभी मुझे ये बोलो, यहाँ पे मैं इसका करता हूं लैम्बडा, यहाँ पे कितना है, वी कितना है, यहाँ पे थ्री टू फाइव जीरो और divide by F three mega hertz, तो उसका करो कितना आएगा, कितना आया, कोई लिख सकता है? हम्म one point zero eight three, one point zero eight M M आया, राइट। अभी मुझे ये बोलो कि लैम्बडा बाई टू इसका कितना हुआ, लैम्बडा बाई टू कितना हुआ, lambda by two approximately point five M M हुआ यहाँ पे, और यहाँ पे लैम्बडा बाई टू कितना हुआ, lambda by two one point nine divide by two करो कितना हुआ, अप्रोक्सीमेटली पॉइंट नाइन फाइव हुआ, अप्रोक्सीमेटली बोलता हूं मैं, राइट। चलो इसका मतलब ये हुआ मेरे भाई कि लॉन्जिट्यूडनल वेव में यूज करेगा तो मुझे मिनिमम कितना डिसकंटिन्यूटी मिलेगा, जीरो पॉइंट नाइन फाइव का डिसकंटिन्यूटी मिलेगा, पॉइंट एट का डिसकंटिन्यूटी होगा, पोरोसिटी होगा तो मुझे मिलेगा नहीं मिलेगा। लेकिन वही सेम मैंने प्रोब यूज किया, लेकिन शियर वेव से काम एंगल प्रोब यूज किया तो पॉइंट फाइव का भी मुझे डिसकंटिन्यूटी पोरोसिटी मिल गया। समझे बात? देखो कितना इंपॉर्टेंट है वेव फॉर्मूला, कितना इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। समझे कि नहीं समझे कि सब ऊपर से गया, समझे? देखो फिर से लॉन्जिट्यूडनल वेव में वेलोसिटी ज्यादा होता है स्टील के अंदर फाइव नाइन टू जीरो, ठीक है। मैं मेरा जो एफ जो है फ्रीक्वेंसी है वो तीन मेगा हर्ट्ज का मैं प्रोब यूज करता हूं। कितना मेगा हर्ट्ज का? तीन मेगा हर्ट्ज का। तो लैम्बडा मैं गिनता हूं तो वन पॉइंट नाइन एम एम आया। लैम्बडा बाई टू करेंगे उतना हम मिनिमम डिसकंटिन्यूटी फाइंड कर सकते हैं। चैप्टर नंबर टू लास्ट टॉपिक में हमने समझा, ठीक है। तो अभी मुझे ये बोलो lambda by two is equal to इसका बनेगा 0.95 मिला, राइट। तो मुझे 0.5 का डिसकंटिन्यूटी इसमें मिलेगा। लॉन्जिट्यूडनल वेव नॉर्मल प्रोब यूज करेगा तो नहीं मिलेगा। वही जगह, उसी की जगह में एंगल प्रोब यूज करेगा तो, एंगल प्रोब मतलब shear wave, shear wave use करेगा तो उसमें वेलोसिटी कितना होता है, स्टील का ही, सेम स्टील ही ले रहा हूं मैं, स्टील में वही प्लेट था, वही सेम मैं फ्रीक्वेंसी यूज कर रहा हूं थ्री मेगाहर्ट्ज का, लेकिन वेलोसिटी एंगल प्रोब में अलग है, शियर वेव का वेलोसिटी अलग है। इसका मतलब लैम्बडा मैं फाइंड करता हूं तो इतना आया, लैम्बडा बाई 2.5 मिलता है। इसका मतलब सबसे सेंसिटिव method कौन सा है दोनों में से? Shear wave, definitely shear wave, right. तो इसी की वजह से ये सब हम मगजमारी कर रहे हैं। आपको इसके लिए मैं समझा रहा हूँ लॉन्जिट्यूडनल वेव क्या है और क्यों कहां पे यूज करना चाहिए, शियर वेव कहां पे और क्यों यूज करना चाहिए, वो सब चीज फंडा तभी समझेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Shear wave have particle vibration perpendicular to the direction of the wave motion. Okay, shear wave will not travel through the liquid and gases in steel velocity 3250 होता है स्टील में भी। ये फंडा याद रखो, ये आपको कहां पे जब मशीन का जब चलाएंगे ना तब इसको आपको डालना पड़ेगा, ये वैल्यू डालना पड़ेगा मशीन के अंदर। Okay, in some material velocity of shear wave about one and half their longitudinal wave, मतलब देखो 5920 अप्रोक्सीमेटली उसका आधा ही हो जाता है। Therefore wavelength is shorter, wavelength shorter इसका मतलब वन बाई टू जो है वो भी शॉर्टर होगा। तो इसी की वजह से permitting smaller discontinuity to be located, मतलब शियर वेव में स्मॉल का स्मॉल डिसकंटिन्यूटी भी हम लोग फाइंड कर सकते हैं, राइट। अभी समझे, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखो ये वेव दिखाया, ठीक है, यहाँ पे मैं घुसाया इसको यहाँ पे, फिर ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऐसा वाइब्रेट कर रहा है। आगे बढ़ते हैं, मोड कन्वर्जेशन। अभी हम लोग मोड कन्वर्जेशन में जाते हैं। पहला क्या सीख लिया, लॉन्जिट्यूडनल वेव, दूसरा शियर वेव, तीसरा कौन सा बचा? नहीं नहीं तीसरा बचा ना, टोटल कितना था, चार था, राइट भाई, भूलने का नहीं। अभी सरफेस वेव के जाते हैं, सरफेस का डिस्कस करते हैं। सरफेस वेव कौन सा, लॉन्जिट्यूडनल वेव समझे, शियर वेव समझे, सरफेस वेव समझ लेते हैं, उसके बाद में चैप्टर क्लोज करते हैं आगे बढ़ के, ठीक है। Mode conversion take place when the sound beam is hits the interface between two different medium in the angle other than 90 degree. Okay, 90 degree में आपको नहीं डालना, 90 डिग्री एग्जैक्ट परपेंडिकुलर हुआ, नॉर्मल नहीं करना है। मतलब यहां पे समझो ये इंटरफेस है, ये इंटरफेस एग्जैक्टली 90 डिग्री में आपको प्रोब नहीं रखना है, ठीक है। अगर आपको एंगल प्रोब में ही ये आपको आगे का सरफेस वेव मिलेगा, राइट। सरफेस वेव और कौन सा बचा था, एंड लेव लैम वेव मतलब प्लेट वेव, राइट। ये दोनों का भी डिस्कस करना है। इसके लिए हम लोगों को यहाँ पे ऐसा लिखा है, mode convergence take place when sound beam hit the interface. Interface मतलब दो जहां पे मीडियम अलग अलग होता है, ये मीडियम वन है, ये मीडियम टू है एग्जांपल के तौर पे, तो ये जो है हुआ, ये जो बना वो इंटरफेस बना, ठीक है। Interface between two different medium and angle other than 90 degree, 90 degree से अलग ही डायरेक्शन में आपको मतलब एंगल में डालना है, ठीक है। अभी देखो एंगल में डालते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
तो mode convergence in case presented below the produce two reflected beam. अभी देखो भले ही यहाँ पे ये ट्रांसड्यूसर यूज किया है, लेकिन यहाँ पे तो एंगल ही बन रहा है ना, यहाँ पे मैं एंगल ही ले रहा हूं देखा जाए तो। अदरवाइज, अदरवाइज मैं आपको ये बोलूं, यहाँ पे और एक यूज करते हैं, कहाँ गया, ठीक है, ये ऐसा यूज करते हैं, ठीक है, यहाँ पे ऐसा डालता हूं, ठीक है। अदरवाइज यहाँ पे ये दिखाया हुआ है ऐसे भी, तो ये सब चीज एंगल का ही है देखा जाए तो, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं एंगल में डालूं तो इंसिडेंट वेव कैसा होता है वो डिस्कस करते हैं। One beam consist longitudinal wave and other is consist shear wave. तो अभी यहाँ पे मैं आपको ड्रॉ करके देता हूं, समझो ये इंटरफेस है, क्या है इंटरफेस। यहां से ये एक इमेजिनरी बाउंड्री ड्रॉ कर रहा हूं, क्या है इमेजिनरी बाउंड्री। अभी यहां से मैं एक एंगल में ये थीटा करके घुसा रहा हूं, समझो मेरा 60 डिग्री है एग्जांपल के तौर पे, तो ये मेरा क्या है ट्रांसड्यूसर 60 डिग्री का या 45 डिग्री का, जो भी समझो, ठीक है। यहां पे है मेरा वाटर, क्या है वाटर या तो ऑयल समझो। यहां पे है मेरा स्टील, राइट। ये इमेजिनरी बाउंड्री को मैं यहाँ पे थोड़ा लंबा खींचता हूं, ठीक है, इसको लंबा खींचता हूं ऐसा। अभी देखो अभी क्या होगा, ये है ना, इसके ऐसे दो पार्ट पड़ जाएंगे। क्या होगा, दो पार्ट पड़ जाएंगे, ये एक और एक दूसरा। ये जो है ना, इसका डायरेक्शन लॉन्जिट्यूडनल ऐसा रहेगा, राइट, और इसका जो है वो ऐसा ऐसा वाइब्रेशन रहेगा, राइट, इसका परपेंडिकुलर वाइब्रेशन रहेगा, राइट। तो ये हो गया शियर वेव, शियर वेव ये कौन सा हो गया, लॉन्जिट्यूडनल वेव। अभी मुझे ये बोलो, अभी मैं क्या करता हूं, इसको ये जो 60 डिग्री है ना उसको धीरे धीरे बढ़ा देता हूं, बढ़ा देता हूं, बढ़ा देता हूं, यहां पे डालता हूं। तो अगर मैं इसको बढ़ाएगा, यहां पे ये जो प्रोब है उसको मैं यहां पे ऐसा ऐसा डालेगा, यहां पे थोड़ा और एंगल बढ़ाएगा, तो ये भाई साहब लॉन्जिट्यूडनल वेव एकदम सरफेस के ऊपर आएगा, है इंटरफेस पे चढ़ेगा, राइट की रॉन्ग। तो वो जो इंटरफेस पे चढ़ा है उसको बोलते हैं फर्स्ट क्रिटिकल एंगल। कैसा एंगल? First critical angle. तो अभी वो मैं ड्रॉ करता हूं यहाँ पे छोटा सा, ठीक है, मैं इतना ज्यादा नहीं कर रहा हूं लेकिन छोटा सा समझो। यहाँ पे एंगल मैंने बढ़ाया, ये लॉन्जिट्यूडनल वेव बन गया, ये शीयर वेव बन गया, ये ऐसा ऐसा वाइब्रेशन हो रहा है, इसमें ऐसा ऐसा आगे पीछे वाइब्रेशन हो रहा है, ये लॉन्जिट्यूडनल वेव बन गया, ये 90 डिग्री हो गया, राइट, 90 डिग्री कौन, पूरा का पूरा, ठीक है। और ये शियर वेव बन गया। ये क्या है एंगल, अब मैंने ये ऊपर से घुसाया है वो प्रोब से, तो इसको बोलते हैं फर्स्ट, फर्स्ट क्रिटिकल एंगल, ठीक है। अभी और मैं बढ़ाता हूं और बढ़ाता हूं, क्या करता हूं, इसको और थोड़ा नीचे लेता हूं, ये जो मेरा है ना और उसको नीचे लेता हूं, तो क्या होगा, तो मैं यहां पे ड्रॉ करूं, समझो मैं और थोड़ा बढ़ा देता हूं प्रॉब का एंगल, तो यहां पे ये भाई साहब आएंगे, तो यहां पे लॉन्जिट्यूडनल डायरेक्शन ऐसा ऊपर जाएगा, ऐसा ऐसा, राइट, और यहां पे ये शियर वेव इसकी सरफेस पे आ जाएंगे, एंगल ऑफ ये जो हमारा क्या बोलते हैं इंटरफेस है उसमें आ जाएंगे। तो ये कौन सा है, शियर वेव, शियर वेव है। लेकिन अगर शियर वेव 90 डिग्री बन गया तो इसको बोलते हैं सेकंड क्रिटिकल एंगल। क्या बोलते हैं, सेकंड क्रिटिकल एंगल। तो फर्स्ट क्रिटिकल एंगल में क्या हुआ, लॉन्जिट्यूडनल वेव को मैं इंटरफेस में घुसाया, मतलब एंगल इतना ज्यादा लिया, और दूसरी बार मैं क्या किया, और थोड़ा ज्यादा लिया और शियर वेव को 90 डिग्री में घुसाया, तो वो जो शियर वेव अभी है ना उसको भी शियर वेव नहीं बोलना है, इसको बोलना है, क्या बोलना है, सरफेस वेव बोलना है, राइट। देखो इतना मगजमारी है, हम लोग अभी एक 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 पॉइंट समझते हैं आगे आगे, ठीक है। देखो, the ultrasonic angle beam transducer used in following example, the reflection shear wave are useful in many inspection techniques. Yes, reflection जो होता है उसका तो हम लोग ज्यादा यूज करते हैं। The angle of reflection is angle formed between the refracted beam and enter in a second medium and the line draw perpendicular to the interface. तो यहाँ पे ये जो परपेंडिकुलर इंटरफेस हुआ, यहाँ से ये घुसा, यहाँ से ये घुसा, इन लोगों ने लिखा हुआ अभी मैं पढ़ रहा हूँ, बाकी मैं पूरा का पूरा थियरी आपको समझा दिया, राइट। वहां पे अभी क्या है, ये लॉन्जिट्यूडनल वेव बन गया, ये शियर वेव बन गया, यहां का भी एक एंगल बन गया, यहां का जो एंगल बन गया, लेकिन यहां पे ये जो बना ना वो रिफ्रैक्टेड बीम शियर वेव बना, रिफ्रैक्टेड हुआ। अभी पहले Reflection मतलब एक ही डायरेक्शन, Reflection मतलब यहां से घुसा ऐसा, इसको बोलते हैं Reflection, Reflection. अगर नीचे ऐसा गया तो उसको बोलते हैं Refraction, क्या बोलते हैं, Refraction, ठीक है। तो ऐसा नया कोई रॉकेट नहीं है। अभी उसको धीरे धीरे और मैं बढ़ाता जाता हूं, शेल वेव्स की बाद में डिस्कस करते हैं। तो एंगल ऑफ इंसिडेंट इंक्रीज, अभी एंगल ऑफ इंसिडेंट हम लोग यहां से इंक्रीज करते जाते हैं, angle of refraction also increase, क्योंकि ये भी एंगल वापस इंक्रीज होता जाएगा। अगर मैं इसको ऐसे ऐसे यहां से ऐसा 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 मैं जैसे डालेगा वैसे यहाँ पे एंगल और बढ़ता जाएगा ना, ऐसे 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 होता जाएगा ना। तो ये सब चीज का डिस्कशन है। When the refraction angle in the longitudinal wave reach 90 degree, मतलब इंटरफेस के ऊपर 90 डिग्री पे पहुंचा, तो waves emerge from the second medium and travel parallel to the incident angle and this first called first critical angle, उसको बोलते हैं क्रिटिकल एंगल। एंड अप्रोक्सीमेटली वो कितना जनरली रहता है, 28 डिग्री रहता है, ठीक है।
Okay, upper side reflection, yes yes, नीचे की साइड रिफ्रैक्शन, ठीक है, नीचे की साइड रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्टेड, देखो रिफ्रैक्टेड, रिफ्रैक्टेड, आर वाला यूज करने का, आर वाला, और रिफ्लेक्टेड है ना ऊपर वाला, फ्ले, फ्ले, एफ पहले आता है, एबीसीडी में एफ पहले आता है, इसके लिए वो ऊपर रहेगा, उसको बाकी का नीचे, ऐसे याद रखना है, ठीक है। ओके, तो अभी पहला क्रिटिकल एंगल बन गया, अभी दूसरे क्रिटिकल एंगल में जाते हैं, ठीक है। अभी क्या आता है, if the angle of incident is increase the past the first critical angle only shear wave is generated the part when, क्योंकि shear wave ही जनरेट था, लॉन्जिट्यूडनल वेव क्या हो गया था फर्स्ट क्रिटिकल एंगल में, वो एग्जैक्ट सरफेस के ऊपर आ गया था, और यहाँ पे रिफ्लेक्टेड रिफ्लेक्शन एंगल जो है वो हमारा shear wave में आ गया था, ठीक है। अभी और हम उसकी बैंड बजाते हैं, क्या बजाते हैं, और द reflection angle shear wave 90 degree पे लेके आते हैं, किस क्या करते हैं, shear wave को 90 डिग्री पे लेके आते हैं, तो shear wave को 90 डिग्री पे लेके आएंगे तो उसको क्या बोलेंगे, सरफेस वेव। और ये जो सरफेस वेव है ना, इसका हमको यूज करना है, ठीक है। इसका पहले लॉन्जिट्यूडनल वेव नॉर्मल प्रोब में यूज कर लिया, shear wave को एंगल प्रोब में यूज कर लिया, लेकिन इसका भी यूज है, ठीक है। 90 degree, then we have reached the upper critical second critical angle and which produce the surface wave, इसको सरफेस वेव बोलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, is shown below, therefore is the total reflection for both longitudinal and shear wave. अभी दोनों का Reflection हो गया, Refraction नहीं, यहां पे Refraction नहीं लिखा, देखो क्या हो गया, ये रिफ्लेक्ट रिफ्लेक्टेड हो गया, मतलब यहां पे जो जाएगा वो रिफ्लेक्ट हुआ, नीचे जाएगा वो रिफ्लेक्ट हुआ, आर वाला नीचे, एफ वाला ऊपर, इतना फंडा याद रखो तो आपका पूरा का पूरा फंडा क्लियर हो जाएगा। आगे is shown below total reflection in both longitudinal and shear wave, दोनों का भाई साहब का क्या हो गया, Reflection हो गया विथ प्लास्टिक टू स्टील। यहां पे देखो प्लास्टिक है, यहां पे स्टील है, इंटरफेस, दिस हैपन अप्रोक्सीमेटली कितने डिग्री पे होता है, 58 डिग्री। वो कितने फर्स्ट क्रिटिकल कितने डिग्री पे होता था, 20 28 डिग्री पे होता था, राइट। वो 28 डिग्री पे फर्स्ट क्रिटिकल एंगल बनता था, 58 डिग्री पे सेकंड क्रिटिकल एंगल बना, तो सेकंड क्रिटिकल एंगल जो है उसी को क्या बोलते हैं हम लोग, सरफेस वेव। जो shear wave है उसको सरफेस वेव बोलते हैं, राइट। और नीचे लिखा हुआ बाकी है क्या अभी? Okay, when the incident beam in second critical angle, third type of wave is developed and Rayleigh और सरफेस वेव भी बोलते हैं। Longitudinal compression, shear wave, surface wave and plate wave, उसमें से हमने तीन का डिस्कस कर लिया, तीन का। अभी हम लोग चौथा का डिस्कस करने जा रहे हैं, लेकिन चौथा का डिस्कस करने से पहले हम लोग शेल काका को कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। शेल लो जो है उसको थोड़ा समझ लेते हैं, क्योंकि ये सब चीज हमने मगजमारी किया है तो हम लोगों को थीटा कैसे फाइंड करना वो भी पता तो होना चाहिए। तो शेल लो ने ऐसा बोला कि साइन थीटा is equal to sine theta चले से वेलोसिटी और या जो भी है, आ, क्या है velocity of the first medium, ठीक है, वी वन हो तो या थीटा वन, ऐसा चले से, तो साइन थीटा टू चले से वी टू, तो दोनों भाई एक दूसरे के ऊपर लगा देते हैं, चले से को निकालना है, इसके लिए sine theta one divide by sine theta two, चले से की जगह हम इक्वल टू, क्योंकि एक, एक दूसरे को ऊपर नीचे कर देते हैं, तो V one divide by V two. तो ये शेल जो है वो बड़ा लोग है, अमेरिकन लोग है, उन लोगों ने ये ऐसा फाइंड किया। बाकी हम तो पहले से ही पुराने जमाने से ये सब चीज फाइंड करते आ रहे हैं, लेकिन क्या पता सब लोग निकल गया, सब चीज निकल गया है, ठीक है, इसके लिए इन लोगों ने पहले ही कुल्ला टका दिया है। आगे बढ़ते हैं। Shell law can be used to determine the angular relationship between medium, both longitudinal and shear wave. Longitudinal and shear wave का दोनों का रिलेशनशिप दिखाता है, ठीक है। तो यहाँ पे थीटा वन है angle of incident, theta one angle of incidence, वो आपको पता होगा, राइट, पता ही होगा ना, कितना प्रोब कितना एंगल का है वो आपको पता ही होगा। मतलब थीटा वन कितना प्रोब एंगल है वो आपको पता है, सिक्सटी डिग्री फोर्टी फाइव डिग्री वो पता है, ठीक है। उसमें velocity in the first medium, ऊपर का जो मीडियम है, पानी हो या वाटर हो, उसका वेलोसिटी फिक्स, हमने आगे समझा ना, वेलोसिटी सबका फिक्स रहता है, पानी हो या वाटर हो, वो सबका वेलोसिटी फिक्स है, तो वेलोसिटी भी आपको पता है पहले से ही, ठीक है। थीटा टू समझो हमको फाइंड करना है, एग्जांपल के तौर पे थीटा टू हमको फाइंड करना है समझो, लेकिन वी टू तो आपको पता है, स्टील का वेलोसिटी तो आपको पता है, तो मेरे भाई ये पता है, ये पता है, ये पता है, तो थीटा टू को तो हम पता कर ही सकते हैं ना। एग्जाम्पल के तौर पे यहां पे एक एग्जाम्पल दिया है, the theta two longitudinal wave passing through the water to steel, water to steel है, ठीक है। तो यहां पे एक वाटर का वेलोसिटी आएगा, नीचे स्टील का वेलोसिटी आएगा, राइट। यहां पे नीचे स्टील का, ये स्टील का नहीं है, ये दोनों का एक दूसरे का क्रॉस कर दिया है, ठीक है। फिर से यहां पे देखो वी वन जो है वो वाटर का वेलोसिटी आएगा, वी टू जो है वो स्टील का वेलोसिटी आएगा। अगर वैसा हम लोग कैलकुलेट करेंगे, वी वन पता है, वी टू पता है, थीटा आपको पता है, थीटा जो है वो यहाँ पे दिया गया है, कितना दिया गया है, थीटा वन यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, थीटा भी दिया गया है, तो वो आप अगर पता कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं, अरे कट गया है क्या, कुछ तो लोचा है भाई, यस, थीटा भी दिया गया है, तो आपका एंगल जो है कितना रखना है, 45 डिग्री रखना है, ठीक है। तो वो हिसाब से भी आप आगे बढ़ सकते हैं। तो फिर यहाँ पे आपको थीटा टू मिल जाएगा, और यहाँ पे sine theta two is equal to इतना, तो theta two is equal to sine inverse आपको करना है यहाँ पे इसको काउंट में zero point six seven nine one ऐसा करेंगे तो आपका ये मिल, मिलन मिल जाएगा 42 डिग्री डिग्री, ठीक है, ऐसा मिल जाएगा। तो आपको ये सब चीज आइडिया आ जाएगा। तो ये सिंपल है। साइन लो जो है हमारा कौन सा है, शेल लो जो है वो हम लोगों को क्लियर पता चल जाएगा। अभी हम लोग चलो आगे बढ़ते हैं जल्दी जल्दी वो चैप्टर को क्लोज करते हैं, ठीक है। 16 17 18 अभी दो ही पेज बचा है, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। Shown below the wave travel the elliptical particle motion. यहाँ पे इलिप्टिकल particle मोशन होगा, मतलब पहले क्या था, शियर वेव में क्या था, शियर वेव ऊपर नीचे था, लॉन्जिट्यूडनल आगे पीछे था, ठीक है। तो इसमें ये भाई साहब कैसा होगा, राउंड में आगे भी घूमेगा पीछे भी घूमेगा। ऐसा जो पृथ्वी सन, जो सन के आगे पीछे जो पृथ्वी घूमता रहता है ना, इलिप्स, सन जो है सन, सन और हमारा पृथ्वी अर्थ, अर्थ कैसा घूमता है सन के आगे पीछे, और ऐसा इलिप्टिकल डायरेक्शन में घूमता है ना, तो वैसे ही यहाँ पे ये particle का मूवमेंट होगा। और यहाँ पे समझो हम लोग ये पूरा का पूरा ऐसा एक मटेरियल है और वहां पे यहाँ पे हम लोगों ने एक, एक यहाँ पे ट्रांसड्यूसर घुसाया हुआ है, यहाँ से ये डायरेक्शन जाएगा, तो ये जो इसका मोशन होगा ना वो पहला ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे होगा, ठीक है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, मतलब पूरा राउंड में इलिप, इलिप, इलिप्टिकल राउंड रहेगा, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। The surface wave are useful in detecting the surface crack. देखो क्या लिखा है, सरफेस वेव का अच्छा काम क्या है, वो सरफेस क्रैक फाइंड कर सकता है, but only penetrate about one wavelength, मतलब खाली वेवलेंथ जितना ही वो पेनेट्रेट होता है, मतलब उसका पेनेट्रेशन पावर बहुत लो है। इसकी वजह से ही हम लोग नॉर्मल में भी ज्यादा नहीं यूज करते हैं, एंगल में भी बहुत कम यूज करते हैं। क्यों? क्योंकि उसका वेलोसिटी, ये जो क्या बोलते हैं, वेवलेंथ ही उसका छोटा है, वेवलेंथ ही अगर एक ही वेवलेंथ जितना है, इसका मतलब ये हुआ कि कम थिकनेस में ही ओनली यूज हो सकता है। आगे बढ़ते हैं। As shown below, the surface wave have ability to follow the surface counter as long as shear wave को वापस उसको और एंगल थोड़ा बढ़ाया, 58 डिग्री से भी ज्यादा लिया हमने, या तो 58 डिग्री लिया, उस टाइम पे शियर वेव जो है वो सरफेस उसके ऊपर आया, तो अभी वो जो सरफेस वेव है उसका डायरेक्शन कैसा है, इलिप्टिकल particle में डायरेक्ट इलिप्टिकल उसका इलिप सॉरी इलिप्टिकल, ठीक है, इलिप्टिकल वो राउंड राउंड में ऐसा सन जैसा, सन के पीछे पीछे जो पृथ्वी घूमता है ना, आगे पीछे ऊपर नीचे, ऐसा ऐसा है। अभी इसका काम क्या है, वो सरफेस क्रैक फाइंड कर सकता है, बाकी वो ज्यादा काम का नहीं है, ठीक है। और वो कहाँ बहता है, सरफेस के ऊपर ही बहता है, उसके लिए तो उसका नाम सरफेस वेव पड़ा है। अभी देखो यहाँ पे मैं एंगल प्रोब यूज कर रहा हूं 58 डिग्री से भी ज्यादा, तो क्या होगा देखो ये सरफेस के ऊपर ही बहेगा। अगर समझो यहाँ पे ऐसा कोई क्रैक है फिर वो रिटर्न जाएगा, ठीक है। अगर एब्रुप्ट चेंज नहीं होगा, छोटा मोटा ऐसा मटेरियल का कोई डायरेक्शन चेंज होगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा, लेकिन यहाँ पे ऐसा सडन ऐसा कुछ होगा ना तो उसकी बैंड बज जाएगी, इसकी सरफेस वेव की, ठीक है, तो वो फिर नहीं आ चल पाएगा। Is shown below the surface wave have ability to follow the surface contour as long as a contour does not supply change, sharply change, sorry sharply change, sharply change मतलब मैं आपको बोला ना, समझो यहाँ पे ऐसा ऐसा कुछ होगा तो उसकी लग जाएगी, नहीं होगा, नहीं वो ट्रांसफर होगा। अगर छोटा मोटा चेंज है तो वो चलेगा भाई साहब, प्यार से उसको चलाना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। However the surface wave can be almost completely absorption by excess couplant और बाय टचिंग योर फिंगर। अगर मैं यहाँ पे ऐसा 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 फिंगर से ऐसा ऐसा करेगा ना, तो क्या होगा, मशीन के अंदर इको एकदम से हाई ऊपर जाएगा, मशीन के अंदर इको ऊपर चढ़ेगा, क्योंकि वहां पे हम लोग उसको परेशान कर रहे हैं, राइट। हम लोग उसको और वाइब्रेशन ऊपर से दे, क्योंकि वो तो ऊपर ही चल रहा है ना, उसको हम उंगली से ही हमको हिलाएंगे तो उसकी बैंड बज जाएगी, मतलब वो इको दिखाएगा वहां पे। ऐसे भी आप सेंसर से चेक कर सकते हैं, आपकी उंगली के ऊपर आपको ट्रांसड्यूसर लगाना है, सॉरी कपलांट लगाना है, वो ऑयल है वो पूरा का पूरा सरफेस वेव को सोख लेगा, राइट। तो ऐसा भी हो सकता है, आप, आपका, आपका फिंगर है वो surface of the part ahead of the transducer में ऐसे ऐसे आपको करना है, राइट। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे सरफेस वेव क्लोज। अभी आता है प्लेट वेव, एक ही पेज बचा है, ठीक है, खत्म, एक ही पेज बचा है। प्लेट वेव और लम्स वेव, उसका दूसरा भी नाम है डिस-, डिस्पर्सिव वेव। लिख लो, नाम लिख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको लेवल 3 के एग्जाम में आएगा। डिस्पर्सिव वेव लिख लो। प्लेट वेव भी बोलते हैं उसको, लम्प वेव भी बोलते हैं उसको, डिस्पर्सिव वेव भी बोलते हैं। ये इसका कालाकांडी काम क्या है, बहुत कम थिकनेस में यूज होता है, बहुत लो थिकनेस में यूज होता है, ठीक है। And have ability to propagate through the thin plate. कैसा प्लेट? थिन प्लेट। थिन मतलब एकदम पतला, एकदम small plate, sheet metal industry में यूज होता है, ठीक है। Plate in variety wave mode depend on the plate thickness, transducer frequency and incident angle. उसका भी एक ट्रांसड्यूसर फ्रीक्वेंसी ऊपर और उसका इंसिडेंट एंगल के ऊपर डिपेंड है। तो plate wave are generated by using longitudinal wave which develop either symmetrical और asymmetrical wave the shown below. तो यहाँ पे देखो प्लेट वेव का क्या है, यहाँ पे ये लॉन्जिट्यूडनल ऐसा जा रहा है, ठीक है, इसके ऊपर यहाँ से ये जो उसका particle होगा ना, इसके ऐसे ऐसे डायरेक्शन में राउंड में, ये भी ऐसे ऐसे डायरेक्शन में राउंड में ऐसा मोशन होगा। ये थिन प्लेट शीट दिखाया गया है, इसका डायरेक्शन जो है ऊपर नीचे ऊपर नीचे, ऐसा स्प्रिंग जैसा, स्प्रिंग होता है ना, स्प्रिंग ऐसा स्प्रिंग जैसा, ठीक है, स्प्रिंग को जोर से खींच के कैसे फिर मारते हैं, फिर ऐसे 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 वाइब्रेट होता है ना ऐसा, ठीक है, ऐसा समझो। The plate wave occupy the entire thickness of the part without the saturating the part wave cannot be exist. उसका एक सैचुरेशन पॉइंट आएगा वहां पे, फिर बाद में काम नहीं करेगा। तो यहाँ पे सिमेट्रिकल हो या असिमेट्रिकल हो, कैसा लॉन्जिट्यूडनल का, ठीक है, इसमें ऐसा यूज होता है, इसको बोलते हैं प्लेट वेव। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, ये प्लेट वेव का हम लोग मार्केट में आजकल यूज नहीं करते हैं। और इसमें प्रॉब्लम भी ये है कि जो भी पार्टी, जो भी हमारा ऑब्जेक्ट है या तो जो भी हमारा चीज है उसका मैं हमको UT ये वेव से करना है, प्लेट वेव से करना है, तो उसको तो बहुत वाइब्रेशन एकदम जो अरे आगे का वेव उससे बहुत खाली उंगली मारते थे तो भी हमको इको पता, तो ये तो उससे भी डेंजर है। इसको पहले तो पूरा का पूरा पार्ट को अलग करना पड़ेगा मशीन से, ठीक है, जिसका भी आपको UT प्लेट वेव से करना है उसका, तो ऐसा हम कर सकते हैं। हाँ, छोटा मोटा पार्ट है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो पार्ट अटैच हो चुका है, लॉन्ग सीम है, प्रेशर वेसल का लॉन्ग सीम है, उसका मुझे प्लेट वेव से करना है तो मैं कर सकता हूं? नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता है? क्योंकि वो लॉन्ग सीम काट के बाहर निकालने का, तो फिर लॉन्ग सीम मारा ही क्यों, राइट? हम लोग कैसे बाहर निकाल सकते हैं? तो इसके लिए हम लोग जनरली प्रैक्टिकली इसको कम यूज करते हैं, लेकिन लेवल थ्री के एग्जाम में आपको ये इंपॉर्टेंट है, इसके लिए मैं लास्ट करवा देता हूं। General plate wave you adjust the accident sorry incident angle to the point the maximum reflection are observed on the CRT screen from the non-reflector. Okay, it is not possible to generate the shear or surface wave on the material thinner than one half wavelength. Okay, surface wave जो है वो खाली wavelength तक हम लोग करते थे, राइट? और ये जो है one half, one half, sorry, one half, one half wavelength, right? इतना हम लोग यूज करना है तभी हम लोग कर सकते हैं, लेकिन वन हाफ वेवलेंथ का इतना तो हम लोग सेंसिटिविटी होता है, राइट, पॉइंट फाइव, पॉइंट सिक्स ऐसा तो हम लोग सेंसिटिविटी, तो इतना प्लेट हम कहां से लेके आए, इतना छोटा सा, ऊपर से दूसरा है उसको अलग अलग करना है। एक तो मटेरियल समझो इतना एरिया का मुझे समझो करना है, तो इसका एरिया को काट के फिर अलग करना, फिर उसका करके फिर चिपकाना है, तो तो ऊपर वापस यहाँ पे Welding मारना पड़ेगा, ये तो आग लग जाएगी, आग तो नहीं लगेगी, मतलब प्रॉब्लम क्रिएट होगा। इसी की वजह से ये चारों वेव्स आपको समझना बहुत जरूरी है। Long seam, sorry longitudinal wave, transverse wave मतलब shear wave, plate wave and last में सरफेस वेव या तो लम्स वेव या डिस्पर्स वेव, ठीक है। इसका नाम भी बहुत टफ टफ है, डिस्पर्सिव वेव, ठीक है। ओके, यहाँ पे मैं सेशन को क्लोज करता हूँ। थैंक यू वेरी मच। मैं आशा करता हूँ आप लोगों को सब चीज समझ में आया होगा और आप लोग अपनी लाइफ में इसको ये यूज करते रहेंगे।